जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई वढ़ाई चल रहा है एकदम बढ़िया। आज बेटा हम आप लोगों के लिए बेरोजगारी की समस्या पर निबंध बहुत ही इंपॉर्टेंट निबंध लेके आए हैं, जो कि हर साल पेपर में पूछा जाता है और नौ नंबर का आता है बेटा। और आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ढेर सारे वीडियो आप लोगों को डेली मिलते रहेंगे। ठीक है, तो पहले निबंध लिखने से पहले आप लोगों को लिखना पड़ता है बेटा क्या? रूपरेखा। सबसे पहले आप लोगों को लिखना क्या रहेगा? रूपरेखा। रूपरेखा में बाबू जो हेडिंग रहेगी सबको लिखना है। ठीक है, प्रस्तावना, बेरोजगारी का अर्थ, बेरोजगारी का कारण, बेरोजगारी को रोकने के उपाय, उपसंहार। उसके बाद लास्ट में उपसंहार लिखना पड़ेगा। ठीक है बाबू, अब इसमें देखना सबसे पहली हेडिंग क्या है? प्रस्तावना। तो आप लोग लिखेंगे क्या? प्रस्तावना। अब प्रस्तावना में क्या? बेरोजगारी की समस्या हमारे देश की प्रमुख समस्या है। बेटा जो बेरोजगारी की समस्या है हमारे देश की जो क्या है, बहुत ही प्रमुख समस्या है। यह दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है और यह क्या हो रहा है बेटा, हमेशा लगातार बढ़ रहा है। इसके एक ओर गरीबी, भूखमरी, तो दूसरी ओर युवकों में आक्रोश तथा अनुशासनहीनता को बढ़ावा मिलता है। इससे क्या होता है बेटा, गरीबी बढ़ती है और भूखमरी बढ़ती है, तो उससे क्या होता है फिर युवकों में जो युवा अवस्था में रहते हैं उनके अंदर आक्रोश होता है, वो अनुशासनहीनता करने लगते हैं, तो इसको क्या कहते हैं बेटा, अनुशासनहीनता को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, जिसके कारण बाबू क्या करेंगे, सब लोग चोरी करने लगते हैं, डकैती, हिंसा एवं आत्महत्या आदि अनेक समस्या का मूल कारण बेरोजगारी ही है। जिससे क्या होता है बेटा, सब लोग चोरी, डकैती, हिंसा, आत्महत्या, बहुत सारे बेरोजगारी के कारण बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। ठीक है, दूसरा हेडिंग क्या था बेटा, बेरोजगारी का अर्थ। तो बेरोजगारी का अर्थ क्या, ध्यान देना, जब कोई योग्य तथा काम करने के लिए इच्छुक व्यक्ति प्रचलित मजदूरी पर काम करने के लिए तैयार हो और उसे काम ना मिले। जब जब क्या हो बेटा, कोई ऐसा मजदूर हो या व्यक्ति हो जिसकी जो योग्यता है उस योग्यता के हिसाब से प्रचलित मजदूरी पर काम करने के लिए तैयार होता है, मतलब जो मजदूरी सबकी चल रही हो वह उसको भी मिले, इस पर तैयार हो और उसे काम ना मिले, फिर भी उसको काम ना मिलता हो, तो ऐसी अवस्था बेरोजगारी कहलाती है। तो यही अवस्था क्या कहलाती है बेटा, बेरोजगारी कहलाती है। ठीक है, बालक, वृद्ध, बालक मतलब बच्चे, वृद्ध मतलब बूढ़ जो होते हैं, बुढ़े होते हैं जो, अच्छा मतलब रोगी एवं अपंग व्यक्तियों को बेरोजगारी की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं बेटा, जैसे बालक हुए, वृद्ध हुए, रोगी हुए, अपंग हुए, इन सबको बेटा बेरोजगारी की श्रेणी में नहीं रखा जाता है। बेरोजगारी की श्रेणी में नहीं रखा जाता है इन सबको, क्योंकि वो काम करने के योग्य नहीं है। ठीक है, इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बेरोजगारी का कारण। अब बेटा बेरोजगारी जो है उसकी कारण क्या है, उसका कारण क्या है, बेरोजगारी का कारण क्या है, बेरोजगारी के कुछ प्रमुख कारण इस प्रकार है। ठीक है, जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि, जो जनसंख्या बेटा बहुत तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है। तो मेन तो बेरोजगारी का कारण यह भी है कि जनसंख्या में क्या है, बेरोजगार बहुत ज्यादा वृद्धि हो रही है। शिक्षा का अभाव, और दूसरा क्या बेटा, शिक्षा की कमी भी है लोगों के अंदर, वो भी बेरोजगारी का कारण है। वैज्ञानिक उपकरणों का अधिक मात्रा में उपयोग, जो वैज्ञानिक लोग हैं बेटा बहुत सारे उपकरण बना दे रहे हैं, यंत्र बना दे रहे हैं, जो मतलब सौ सौ आदमी पचास पचास आदमी का काम एक मशीन अकेले कर दे रही है, तो उससे भी क्या हो रहा है बेटा, लोगों का रोजगार जा रहा है। अनेक प्रकार के मशीनों का निर्माण, भारी संख्या में शरणार्थियों का आगमन, और बेटा बहुत सारे ऐसे मशीन बन जा रहे हैं जो हमारे मतलब मजदूर भाई करते, उनके काम वो घंटों भर में कर दे रहे हैं। और दूसरा अगला रीजन क्या है बेटा, बाहरी देश से, दूसरे देश से जो शरणार्थी आ रहे हैं, बहुत ज्यादा संख्या में आ रहे हैं, वो भी बेटा क्या है, बेरोजगारी का कारण है। आगमन, मानसून की अनियमितता की मांग एवं पूर्ति से असंतुलन एवं सरकारी नौकरी में कमी इत्यादि। सरकारी नौकरी में कमी, ये सब क्या है बेटा, बेरोजगारी के मुख्य कारण है। उम्मीद कर रहे हैं बाबू इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं बेटा, आगे क्या है, ध्यान देना। आगे है बेरोजगारी रोकने के उपाय। तो बेरोजगारी रोकने के उपाय क्या है, यह भी आप लोगों को पता होना चाहिए। बेरोजगारी रोकने के उपाय, तो बेरोजगारी रोकने के उपाय बेटा, बेरोजगारी को दूर करने के लिए निम्न तरीके अपनाना चाहिए। अब बेटा जैसे भी हो सके बेरोजगारी दूर करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, इसको अपनाना चाहिए, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण, मतलब जनसंख्या वृद्धि पे रोक लगानी चाहिए, जनसंख्या ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहिए। परिवार नियोजन को विस्तारित करना, शिक्षा का विकास करना, कुटीर उद्योग का विकास करना, इन सबसे क्या होगा बेटा, बेरोजगारी कम होगी। देश में व्यापक स्तर पर औद्योगिकरण शुरू करना, मतलब बहुत बड़े स्तर पर व्यापारीकरण, औद्योगिकरण शुरू करना, ठीक है बेटा। कृषि के विकास के साथ साथ जैसे खेती कर रहे हो आप लोग, उसके साथ साथ बेटा पशुपालन, मुर्गी पालन को विकसित करना, सड़क का निर्माण, रेल परिवहन का विकास, पुल निर्माण, मनरेगा को सुचारू रूप से चालू रखना इत्यादि। जो भी चीज है बेटा उसको लेकिन सुचारू रूप से ढंग से चालू रखना, ये सब क्या है बेटा, बेरोजगारी का उपाय है, रोकने का उपाय है, ठीक है। जब इतना आप लोग कर लोगे बाबू तो लास्ट में आता है उपसंहार। उपसंहार क्या होता है बेटा, हम अपने विचारों को व्यक्त करते हैं, सरकार के सामने व्यक्त करते हैं, पब्लिक के सामने व्यक्त करते हैं, लोगों के सामने व्यक्त करते हैं, ये हमारा विचार विमर्श है। और इस प्रकार से क्या होता है, बेरोजगारी को रोका जा सकता है। तो हेडिंग लास्ट में डालेंगे बेटा उपसंहार। बेरोजगारी को दूर करने के लिए हमें एकजुट होकर प्रयास करना चाहिए, मतलब हम सबको, जितने भी लोग उस योग्य हैं, सबको एकजुट होकर प्रयास करना चाहिए एवं कम दरों पर काम नहीं करना चाहिए। मतलब क्या हो बेटा, सब लोग मजबूरी का फ़ायदा उठा के कम कीमत पे या कम दिहाड़ी पे काम करवा लेते हैं, वो नहीं करना चाहिए, ठीक है। हमें स्वयं का छोटा सा ही धंधा शुरू करके लोगों को रोजगार देना चाहिए। हमें छोटा मोटा ही बेटा क्या बिजनेस शुरू कर देना चाहिए, धंधा शुरू कर देना चाहिए। अगर आप बहुत छोटे आदमी हो फिर भी ऐसा धंधा शुरू कर दिए, चार छह लोगों को रोजगार दे रहे हो, भले ही वो प्राइवेट ही हो, उससे अगले की रोजी रोटी चल रही है, तो वो भी क्या रोजगार है, बेरोजगार नहीं है, ठीक है। तथा बहुत ही ज़रूरत पड़ने पर मशीनों का उपयोग करना चाहिए। बहुत इमरजेंसी हो, बहुत ज़रूरत हो, ज़रूरत हो तो ही मशीन का उपयोग करें, नहीं तो लोगों का उपयोग करना चाहिए। उससे क्या होता है, उनको दिहाड़ी मिल जाती है, मतलब रोजगार मिल जाता है और वे अपने घर का खर्चा चला लेते हैं, ठीक है। उपयोग करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मजदूरों को रोजगार देना चाहिए। इन सब तरीकों से हम बेरोजगारों की बेरोजगारी की समस्या को दूर कर सकते हैं। और यही सब बेटा तरीका, मतलब हमारे विचार विमर्श के द्वारा यही सब तरीका है जिससे हम क्या कर सकते हैं, बेरोजगारी को दूर कर सकते हैं, ठीक है। बेटा बहुत साइट में बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को हम लिखवा दिए और इसमें आप लोग पूरे के पूरे नंबर पाओगे और जितना कितना भी बड़ा लिखा दो नंबर तो उतना ही नौ नंबर ही मिलेगा आप लोगों को, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट करके कोई मतलब नहीं है। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, जितना हो सके चैनल को शेयर करिए और सब्सक्राइब कराइए, ठीक है। Thank you so much.